Hello friends, this is Khayati Sethi. Welcome to your own YouTube channel Satguru Institute. I hope you all fine. So friends, आज हम करेंगे मेन कोर्स बुक का Lesson-6 The homecoming के question answers. लास्ट वीडियो में हमने Lesson-6 को कंप्लीट कर लिया था। जिन्होंने अभी तक Lesson-6 नहीं किया वो कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell icon को प्रेस करना ना भूलिए। आप टेलीग्राम पर SATGURU INSTITUTE चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इस चैनल पर आपको सभी चैप्टर्स की वीडियोस के लिंक और चैप्टर्स की पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी। आप SATGURU INSTITUTE को इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पहले हम शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स करेंगे और उसके बाद हम लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। तो चलिए देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हु वाज फातिक? फातिक कौन था? तो इसका आंसर है, Fatik was a 14 year old boy. जो फातिक था वो 14 साल का लड़का था। He was a ring leader among the boys of his village. Fatik अपने गांव के लड़कों का सरदार था। His brain was always thinking of new mischief. Fatik का तेज दिमाग हमेशा कोई ना कोई नई शरारत के बारे में सोचता रहता। Question number 2, what was the new mischief Fatik thought of? Fatik ने नई शरारत के बारे में क्या सोचा था? यानी कि फातिक के तेज दिमाग में अब कौन सी नई शरारत आई थी? तो इसका आंसर है, a log was lying on the bank of the river. Log यानी कि लकड़ी का लट्ठा। सो फ्रेंड्स, नदी के किनारे एक लकड़ी का लट्ठा पड़ा हुआ था। He plan to roll the log with the help of other boys. Fatik ने ये योजना बनाई कि वह दूसरे लड़कों की मदद से यानी कि अपनी दोस्तों की मदद से उस लट्ठे को लुढ़का देगा। In this way he wanted to annoy the owner and have fun. इस तरह से वह लट्ठे के मालिक का मजाक उड़ाएगा, परेशान करेगा और वो और उसके दोस्त इस चीज का आनंद लेंगे, मजे लेंगे। Question number 3, why were Fatik and his friends annoyed with Makhan? So friends, जो माखन था वो फातिक का छोटा भाई था। अब जो फातिक और उसके दोस्त हैं वो माखन से क्यों नाराज हैं? ऐसा कौन सा कारण है जिसकी वजह से फातिक और उसके दोस्त माखन से नाराज हैं, उस पर गुस्सा है? तो इसका आंसर है, Fatik and the other boys wanted to roll the log away.
अब जो फातिक और दूसरे लड़के थे वो चाहते थे कि लट्ठे को कहीं दूर लुढ़का दें। But Makhan came and sat on the log. लेकिन माखन आया और लट्ठे पर जाकर बैठ गया। This angered Fatik and his friends. इससे फातिक और उसके दोस्तों को माखन पर बहुत गुस्सा आया। वो माखन से बहुत नाराज हुए। Question number 4, what was Fatik's new manoeuvre? Fatik की नई पैंतरेबाजी क्या थी, यानी कि अब फातिक ने क्या सोचा था? तो इसका आंसर है Fatik asked his followers to roll the log with Makhan. Fatik ने अपने साथियों को कहा, अपने दोस्तों को कहा कि वो लट्ठे और माखन दोनों को एक साथ लुढ़का दे। This he thought would provide them entertainment. Fatik ने सोचा इससे वो अपने दोस्तों को और भी ज़्यादा मनोरंजित करेगा, उन्हें और भी ज़्यादा एंटरटेन करेगा। इसीलिए उसने अपने फॉलोअर्स को कहा कि वो लट्ठे और माखन दोनों को एक साथ लुढ़का दें। Question number 5, why did Fatik beat Makhan even in the presence of his mother? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि फातिक ने अपनी माँ की उपस्थिति में, अपनी माँ की प्रेजेंस में भी माखन को क्यों पीटा? तो इसका आंसर है Makhan lied to his mother that Fatik had beaten him. Makhan ने अपनी माँ से झूठ बोला कि फातिक ने उसको पीटा। Fatik could not bear it. Fatik इस झूठ को नहीं सहन कर सका। Therefore he beat Makhan. इसीलिए फातिक ने माखन को पीट दिया। Question number 6, was Makhan speaking the truth? क्या माखन सच बोल रहा था? तो इसका आंसर है no, he was not telling the truth. So friends, जो माखन था वो झूठ बोल रहा था। उसने झूठ बोला कि फातिक ने उसको पीटा। Fatik did not beat him. Fatik ने उसको नहीं मारा था। In fact it was Makhan who beaten Fatik. असल में माखन था जिसने फातिक को पीटा था। Question number 7, why did Fatik's mother want to send him away to her brother's house? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि फातिक की माँ फातिक को अपने भाई के घर यानी कि बिशंबर के घर क्यों भेजना चाहती थी? तो इसका आंसर है the mother had a misconception towards Fatik. Fatik की माँ की फातिक के प्रति गलत धारणा थी। She thought that some day he would drown Makhan in the river और break his head in fight. Fatik की माँ को ये लगता था कि फातिक या तो माखन को किसी नदी में बहा देगा या किसी लड़ाई में माखन का सिर फोड़ देगा। Therefore she wanted to send him away. इसीलिए फातिक की माँ फातिक को दूर भेजना चाहती थी। Question number 8, how was Fatik received by his aunt? Fatik की मामी ने फातिक को कैसे रिसीव किया? तो इसका आंसर है aunt was not happy at all. Fatik की मामी बिल्कुल भी खुश नहीं थी।
She thought of Fatik as an unnecessary addition to her family. Fatik की मामी फातिक को अपने परिवार में अनावश्यक वृद्धि मानती थी। Question number 9, why could not Fatik do well at school और how did Fatik fare at his new school in Kolkata? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि फातिक कोलकाता में अपने नए स्कूल में अच्छा प्रदर्शन क्यों नहीं कर सका। तो इसका आंसर है Fatik was treated badly at his uncle's house. Fatik के साथ उसके मामा के घर बहुत बुरा व्यवहार किया गया था। He was always sad. Fatik हमेशा दुखी रहता, उदास रहता, परेशान रहता। He could not focus his mind on studies. Fatik अपना ध्यान पढ़ाई पर केंद्रित नहीं कर पाता था। Naturally he did not do well in school. स्वाभाविक रूप से फातिक स्कूल में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाया। Question number 10, how did Fatik's aunt behave on learning about the loss of his book? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि जब फातिक की मामी को ये पता चला कि फातिक से उसकी पुस्तक खो गई है, तो इसमें फातिक की मामी ने कैसे बिहेव किया, उसके साथ कैसे रिएक्ट किया। तो इसका आंसर है the aunt called Fatik a country lout. So friends, जब फातिक की मामी को ये पता चला कि फातिक से उसकी पुस्तक खो गई है, तो फातिक की मामी ने उसे गंवार कहा। She said that she can not buy new books 5 times a month. Fatik की मामी ने फातिक को कहा कि वो उसे महीने में 5 बार नई किताबें खरीद कर नहीं दे सकती। Question number 11, what was the immediate reason for Fatik's departure from his uncle's house? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि फातिक के अपने मामा के घर से जाने का तत्कालीन कारण क्या था, यानी कि ऐसा क्या कारण था जिसकी वजह से वो अपने मामा के घर से तुरंत चला गया था। सो फ्रेंड्स, इसका आंसर है one day Fatik had a bad headache and a shiver. एक दिन फातिक को बहुत तेज सिरदर्द और कंपकंपी हुई। He feared that he would become a nuisance to his aunt. उसे इस बात का डर था कि अगर वो बीमार हो गया तो वो अपनी मामी के लिए बाधा का कारण, रुकावट का कारण बन जाएगा। That was why he left the house. इसीलिए फातिक ने अपने मामा का घर तुरंत छोड़ दिया। वो अपने मामा के घर से तुरंत निकल गया था।
Question number 12, why did Bishambar send for his sister? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि बिशंबर ने अपनी बहन को बुलावा क्यों भेजा था। तो इसका आंसर है Phatik was seriously ill. So friends, जो फातिक था वो गंभीर रूप से बीमार था। The doctor said that the boy's condition was critical. Doctor ने कहा कि फातिक की हालत बहुत गंभीर थी। That was why Bishambar sent for his sister. इसीलिए बिशंबर ने अपनी बहन को बुलावा भेजा था। Question number 13, what were Fatik's last words? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि फातिक के अंतिम शब्द क्या थे। तो इसका आंसर है फातिक्स लास्ट वर्ड्स वर, फातिक के अंतिम शब्द थे mother the holidays have come, माँ छुट्टियां आ गई हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट होते हैं और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर स्टार्ट होते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है how does Phatik feel when he is at Kolkata? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि कोलकाता में फातिक को कैसा महसूस होता। तो इसका आंसर है in Kolkata Phatik feels like a fish out of water. Kolkata में फातिक पानी से बाहर मछली की तरह महसूस करता। His aunt misbehaves with him. Phatik की मामी फातिक के साथ दुर्व्यवहार करती, उसके साथ बुरा व्यवहार करती। His cousins make fun of him. Phatik के कजन्स यानी कि फातिक के ममेरे भाई फातिक का मजाक उड़ाते। Teachers in school beat him with the whip. School में फातिक के टीचर्स फातिक को कोड़े से पीटते। All this makes Fatik's life very sad. इन सभी चीज़ों ने फातिक की लाइफ को कष्टदायक बना दिया था, दुखदायक बना दिया था। He longs to return home to his village. Phatik अपने गांव लौटने के लिए तरसता रहता। Question number 2, why does Bishambar want to take Phatik to Kolkata? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि बिशंबर फातिक को कोलकाता क्यों ले जाना चाहता है। तो इसका आंसर है the mother is prejudice against Phatik. So friends, जो फातिक की मदर है उन्हें फातिक के प्रति गलत धारणा है। She consider him a big nuisance. Phatik की माँ फातिक को बड़ी रुकावट, बड़ी बाधा मानती। She calls him lazy, wild and disobedient. Phatik की माँ फातिक को आलसी, असभ्य और हठी कहती हैं। Bishambar wants to help his widowed sister. Bishambar अपनी विधवा बहन की मदद करना चाहता है, हेल्प करना चाहता है। So he offer to take Phatik with him to Kolkata. इसलिए बिशंबर ने फातिक को अपने साथ कोलकाता ले जाने की पेशकश की, ऑफर की। He says that he will educate him there with his own children. Bishambar कहता है कि वो फातिक को अपने बच्चों के साथ कोलकाता में शिक्षित करेगा। Question number 3, who is responsible for Fatik's death? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि फातिक की मौत के लिए कौन जिम्मेदार है। तो इसका आंसर है it is a completely cruel aunt responsible for Fatik's death. Fatik की मौत के लिए फातिक की क्रूर मामी पूरी तरह से जिम्मेदार है। She dislikes the boy from the beginning. Fatik की मामी शुरू से ही फातिक को नापसंद करती, यानी कि शुरू से ही फातिक की मामी को फातिक पसंद नहीं है। She thinks of him as an unnecessary addition to her family. Fatik की मामी फातिक को अपने परिवार में अनावश्यक वृद्धि मानती। She misbehaves with him all the time. Fatik की मामी फातिक के साथ हर समय दुर्व्यवहार करती, हर समय उसके साथ बुरा व्यवहार करती। Even when the poor boy is seriously ill, she calls him a nuisance. यहाँ तक कि जब बेचारा फातिक गंभीर रूप से बीमार था, तब भी फातिक की मामी ने फातिक को रुकावट का कारण बताया। We can say that the heartless witch eventually causes the death of the poor boy. So friends, यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि निर्दयी डायन बेचारे फातिक की मृत्यु का कारण बनती है। Question number 4, write a character sketch of Bishambar. So friends, इस क्वेश्चन में ये कहा गया है कि बिशंबर के बारे में लिखिए। तो इसका आंसर है Bishambar is the maternal uncle of Phatik. So friends, जो बिशंबर है वो फातिक के मामा हैं। He loves his widowed sister very much. Bishambar अपनी विधवा बहन से बहुत प्यार करता है। He finds that Phatik is the trouble for his sister. Bishambar पाता है कि फातिक उसकी बहन के लिए मुसीबत है। He offers to take him to Kolkata. Bishambar अपनी बहन के आगे फातिक को कोलकाता ले जाने की पेशकश करता है। He says that he will educate him there with his own children. Bishambar कहता है कि वह फातिक को अपने बच्चों के साथ कोलकाता में शिक्षित करेगा। In truth Bishambar is a loving brother. Bishambar सच में एक प्यार करने वाला भाई है। But he is not imaginative.
परंतु बिशंबर कल्पनाशील नहीं है। बिशंबर ने एक बार भी फातिक को कोलकाता ले जाने से पहले अपने परिवार के बारे में नहीं सोचा। He makes a huge mistake in taking Fatik to Kolkata. Bishambar Fatik को कोलकाता ले जाने में बहुत बड़ी गलती करता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट होता है। तो चलिए आगे देखते हैं। Question number five, write a character sketch of Makhan. So friends, इस क्वेश्चन में कहा गया है कि माखन के बारे में लिखिए। तो इसका आंसर है Makhan is Fatik's younger brother. So friends, जो माखन है वो फातिक का छोटा भाई है। He is the darling of his mother. Makhan अपनी माँ का प्रिय है, अपनी माँ का लाडला है। She calls him as good as gold. Makhan की माँ माखन को सोने की तरह अच्छा कहती है। But we see that Makhan is not so good. लेकिन हम देखते हैं कि माखन इतना अच्छा नहीं है। He is spoil sport. माखन रंग में भंग डालने वाला इंसान है। When the other boys want to roll the log, he sits on it. So friends, जब फातिक और उसके दोस्त लट्ठे को लुढ़काना चाहते थे तब वहां पर माखन आया और उस लट्ठे पर जाकर बैठ गया। इस तरह से माखन ने फातिक और उसके दोस्तों के खेल में रंग में भंग डाली। He also lies to his mother about Fatik. इसके अलावा माखन अपनी माँ से फातिक के बारे में भी झूठ बोलता है। वो अपनी माँ से ये झूठ बोलता है कि फातिक ने उसको पीटा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट होता है। तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है write a character sketch of Fatik's aunt. So friends, इस क्वेश्चन में ये कहा गया है कि फातिक की मामी के बारे में लिखिए। तो इसका आंसर है Fatik's aunt is a heartless witch. So friends, जो फातिक की मामी है वो निर्दयी डायन है। She dislike Fatik from the beginning. Fatik की मामी फातिक को शुरू से ही नापसंद करती है। She thinks of him as an unnecessary addition to her family. वो फातिक को अपने परिवार में एक अनावश्यक वृद्धि के रूप में मानती है। She misbehaves with him all the time. Fatik की मामी फातिक के साथ हर समय दुर्व्यवहार करती है। Even when the poor boy is seriously ill, she calls him a nuisance. यहाँ तक कि जब बेचारा फातिक गंभीर रूप से बीमार था तब भी फातिक की मामी ने उसे रुकावट का कारण बताया। She has no female feelings in her heart. Fatik की मामी के दिल में कोई भी महिला वाली भावना नहीं है।
It is this that can be fully attributed to Fatik's death. So friends, ये वही है जिसे फातिक की मृत्यु के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। Question number seventh, write a character sketch of Fatik's mother. So friends, इस क्वेश्चन में ये कहा गया है कि फातिक की माँ के बारे में लिखिए। तो इसका आंसर है Fatik's mother is a woman with a simple heart. Fatik की माँ एक सरल दिल वाली महिला है। She is a widow and has two sons. Fatik की माँ एक विधवा है और उसके दो बेटे हैं। She has a misconception towards her elder son Fatik. So friends, जो फातिक की माँ है उसे अपने बड़े बेटे यानी कि फातिक के प्रति गलत धारणा है। But that doesn't mean she doesn't love him. लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो अपने बड़े बेटे फातिक से प्यार नहीं करती। She agree to send him to Kolkata with her brother, but then she is sad to see how eager Fatik is to go. So friends, एक तरफ तो फातिक की माँ फातिक को अपने भाई के साथ कोलकाता भेजने के लिए मान गई, सहमत हो गई, लेकिन दूसरी तरफ उसे ये देखकर दुख भी हुआ कि फातिक कोलकाता जाने के लिए कितना उत्सुक है, कितना एक्साइटेड है। After all she is a mother, आखिर वो एक माँ है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन कंप्लीट होता है। तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है give a pen portrait of Fatik. So friends, इस क्वेश्चन में कहा गया है कि फातिक का पेन पोर्ट्रेट दें। तो इसका आंसर है Fatik is a fourteen year old boy. Fatik चौदह साल का लड़का है। He is the ring leader among the boys of his village. Fatik अपने गांव के लड़कों का सरदार है। He has a fertile brain. Fatik का तेज मस्तिष्क है, उपजाऊ दिमाग है। He keeps thinking about new mischiefs. Fatik का तेज दिमाग हर समय कोई ना कोई नई शरारत के बारे में सोचता रहता है। His mother is fed up with him. Fatik की माँ फातिक से तंग आ चुकी हैं। She sends him to Kolkata with her brother. Fatik की माँ फातिक को अपने भाई बिशंबर के साथ कोलकाता भेज देती है। Now Fatik started feeling like a fish out of water. अब फातिक कोलकाता में पानी से बाहर मछली की तरह महसूस करता है।
He longs to return home to his village. Phatik अपने गांव लौटने के लिए तरसता है। But he has to wait until the holidays of his life come. लेकिन फातिक को तब तक इंतज़ार करना पड़ता है जब तक उसके जीवन की छुट्टियां नहीं आ जाती, यानी कि तब तक इंतज़ार करना पड़ता है जब तक उसकी मृत्यु नहीं आ जाती। Question number 9, describe the quarrel between Phatik and Makhan. So friends, इस क्वेश्चन में कहा गया है कि फातिक और माखन के बीच के झगड़े का वर्णन करें। तो इसका आंसर है Phatik and his friends want a log rolled away. So friends, जो फातिक और उसके दोस्त थे वो लट्ठे को कहीं दूर लुढ़काना चाहते हैं। But Makhan comes and sits on the log. लेकिन माखन आता है और उस लट्ठे पर जाकर बैठ जाता है। He does not care for Phatik's warning. Makhan Phatik की चेतावनी की परवाह नहीं करता है। Phatik ask the boys to roll the log. Phatik अपने फॉलोअर्स को यानी कि अपने दोस्तों को ये आदेश देता है कि वो लट्ठे और माखन दोनों को एक साथ लुढ़का दे। As they do so, Makhan falls down. जैसे ही फातिक के दोस्त माखन और लट्ठे दोनों को एक साथ लुढ़काते हैं, माखन नीचे गिर जाता है। Now Makhan wakes up. अब माखन उठा, रश्ड एट फातिक, फातिक की ओर झपटा एंड स्क्रैच हिज फेस, और फातिक के चेहरे को खरोच दिया। Then he goes home crying, और फिर रोते रोते घर चला गया। He tells his mother that Phatik has beaten him. Makhan ने अपनी माँ को बताया कि फातिक ने मुझे पीटा। Phatik could not bear this lie. Phatik इस झूठ को सहन नहीं कर सका। He makes a shower of blows on Makhan, और फातिक माखन पर घूसों की बौछार कर देता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट होते हैं और इसी के साथ हमारा lesson number 6 The homecoming complete होता है और नेक्स्ट वीडियो में हम लेसन 7 करेंगे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन और इंस्टाग्राम किसी पर भी पूछ सकते हैं। अगर video अच्छा लगे तो प्लीज़ video को लाइक और शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। आप SATGURU INSTITUTE को टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching this video. Keep watching Satguru Institute.